आज की वीडियो का श्रेय जाता है श्रीमान जमशेद अली जी के इस कमेंट को। इन्होंने Reliance Nippon Life Insurance Company Limited की वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट किया है। अगर आप भी Reliance Nippon Life Insurance Company Limited के बारे में जानना चाहते हैं तो आज की वीडियो का आप डिस्क्रिप्शन चेक करें। आपका समय बचाने के लिए इस वीडियो का लिंक हमने पहले से ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इसी के साथ आप हमें कमेंट सेक्शन में सूचित करें कि आप अगली वीडियो किस टॉपिक के बारे में चाहते हैं या आप किस प्लान के बारे में जानना चाहते हैं। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो मैं आपको बताना चाहता हूं, चैनल पे हर एक वीडियो आप ही लोगों के सुझाव और प्रश्नों के अनुसार आते हैं, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहें, जिससे आपको यूजफुल वीडियोस मिलती रहें रोजाना। हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं YouTheReal, मैं हूं आपका अपना निजी सलाहकार अमितराज शर्मा। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं जानकारी Reliance Nippon Life Insurance Company Limited के child plan की। यह प्लान एक non linked participating child insurance policy है, जैसा कि हमें नाम से पता लग रहा है। नॉन लिंक्ड से आशय है जब आप ये प्लान लेंगे तो अपनी सुविधा अनुसार आप सम अश्योर्ड लेंगे, राइट, पॉलिसी टर्म लेंगे, तो उसके आधार पे जो आप प्रीमियम पे करेंगे कंपनी को, कंपनी उस प्रीमियम को डायरेक्टली इक्विटी या स्टॉक्स में इन्वेस्ट नहीं करेगी, तो उससे जो बाजार संबंधित जोखिम होता है वो आपके साथ नहीं होगा। दूसरा, समय समय पे बोनस इकट्ठा होता रहेगा पॉलिसी टर्म के दौरान, जो कि आपको मैच्योरिटी पे पे किया जाएगा। इसी के साथ पॉलिसी टर्म के दौरान आपका लाइफ कवर भी रहेगा, यानी कि अगर आपकी मृत्यु हो जाती है तो आपके नॉमिनी को ना सिर्फ डेथ बेनिफिट मिलेंगे, उसके साथ में मैच्योरिटी बेनिफिट भी मिलेंगे और प्रीमियम भी आगे की माफ हो जाएंगी, क्योंकि ये चाइल्ड इंश्योरेंस प्लान है, राइट। किस तरीके से बेनिफिट की कैलकुलेशन होगी आगे चल के समझेंगे, लेकिन उससे पहले जानेंगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की जानकारी। इस प्लान को लेने की जो आयु सीमा रखी गई है वो बीस साल से लेकर के साठ साल की है। मैच्योरिटी एज का जो लिमिट है वो पच्चीस साल से लेकर के सत्तर साल का है। और जो पॉलिसी टर्म का ऑप्शन हमें देखने के लिए मिलता है वो पाँच साल से लेकर बीस साल और दस साल से लेकर के बीस साल का देखने के लिए मिलता है। अब ये दो अलग अलग क्यों देख रहे हैं हमें, वो इस वजह से जब हम इसके बारे में सर्च करते हैं तो जो भी पी डी एफ इसकी अवेलेबल है पब्लिक डोमेन में, उसके अनुसार यही इन्फॉर्मेशन हमें देखने के लिए मिलती है। तो उसकी वजह से मैच्योरिटी एज का लिमिट भी मिनिमम तीस साल से लेकर सत्तर साल का हो जाता है। बात करें प्रीमियम पेमेंट टर्म की, तो जितने साल का पॉलिसी टर्म है उतने ही साल का प्रीमियम पेमेंट टर्म होगा। और जो मोड ऑफ प्रीमियम है, सालाना, छमाही, तिमाही, मासिक आपको मिल जाता है। मासिक प्रीमियम पे करेंगे तो सैलरीड अकाउंट से होगा और वो ऑटो डेबिट होगा आपके बैंक अकाउंट से। मिनिमम सम अश्योर्ड का जो लिमिट है वो पच्चीस हजार रुपए का है। अब हम बात करेंगे यहाँ पे बेनिफिट की। तो सबसे पहले तो इस प्लान के अंदर आपको नॉन नेगेटिव कैपिटल गारंटी मिल जाती है, यानी कि प्लान में टोटल जो बेनिफिट होगा वो किसी भी कंडीशन में जितना प्रीमियम आपने पे किया उससे कम तो नहीं होगा, यानी कि जो आप पे कर रहे हैं उससे माइनस नहीं होगा। ये कंपनी यहाँ पे गारंटी दे रही है as per the policy document. बात आती है मैच्योरिटी बेनिफिट की, तो guaranteed sum assured on maturity मिलता है, जो कि आपके बेसिक सम अश्योर्ड का पच्चीस प्रतिशत है और उसके साथ में जो बोनस इकट्ठा होता रहेगा वो भी मिल जाएगा। ओके, इसी के साथ मैच्योरिटी से पहले के जो तीन साल हैं वहां पे आपको सर्वाइवल बेनिफिट मिलता है, यानी कि मनी बैक मिलता है, जो कि आपके बेसिक सम अश्योर्ड का पच्चीस प्रतिशत होता है हर बार, ठीक है, यानी कि पिचहत्तर प्रतिशत सम अश्योर्ड मैच्योरिटी से पहले मिल चुका होता है। बात आती है डेथ बेनिफिट की, तो minimum sum assured on death के साथ में अक्योर्ड बोनस का कंपैरिजन किया जाता है टोटल पेड प्रीमियम का एक सौ पाँच प्रतिशत के साथ। दोनों में से जो भी ज़्यादा होता है वो आपको पे कर दिया जाता है, यानी कि आपके नॉमिनी को पे कर दिया जाता है और पॉलिसी कंटिन्यू रहती है till the end of maturity तक, जहां पे मैच्योरिटी बेनिफिट भी पेबल होते हैं। अब ये minimum sum assured on death है क्या, हम इसको यहाँ पे समझ लेते हैं। अगर प्लान लेते वक्त आपकी आयु पैंतालीस साल तक की है या इससे कम भी है तो सालाना प्रीमियम का दस गुना, राइट। और अगर आयु पैंतालीस साल से ज्यादा है तो सालाना प्रीमियम का सात गुना एक अमाउंट यहाँ पे निकाला जाएगा। फिर उसका कंपैरिजन किया जाएगा, बेसिक सम अश्योर्ड में जोड़ दिया जाएगा हाई सम अश्योर्ड एडिशन अगर है तो, राइट। फिर दोनों का कंपैरिजन यहाँ पे किया जाएगा, दोनों में से जो भी अमाउंट ज्यादा हो जाएगा वो आपके यहाँ पे minimum sum assured on death count होगा, जो आपके नॉमिनी को दिया जाएगा अक्योर्ड बोनस के साथ में डेथ के केस में। और इसी के साथ में भविष्य की सारी प्रीमियम जो होंगी वो माफ होंगी, कंपनी खुद पे करेगी, राइट। और जो सर्वाइवल बेनिफिट हैं जो आपके जीवित रहने पे आपको मिलने थे वो भी मिलेंगे, plus guaranteed sum assured on maturity भी पे किया जाएगा मैच्योरिटी पे आपके नॉमिनी को, जो कि आपका बच्चा होगा, राइट। अब बात आती है यहाँ पे हाई सम अश्योर्ड एडिशन है क्या, तो वीडियो को फुल स्क्रीन पे करेंगे तो हमें दिखता है कि ढाई लाख रुपए से लेकर के हमारा सम अश्योर्ड अगर पांच लाख रुपए से कम है तो हमारे बेसिक सम अश्योर्ड का शून्य दशमलव दो प्रतिशत हमें हाई सम अश्योर्ड एडिशन मिलता है। अगर हमारा सम अश्योर्ड पांच लाख रुपए का या उससे ज्यादा कितना भी है तो हमारे सम अश्योर्ड का शून्य दशमलव तीन प्रतिशत हमें हाई सम अश्योर्ड एडिशन मिलता है, राइट। अब हम यहाँ पे एग्जाम्पल ले लेते हैं जिससे कि हम Reliance Nippon Life Insurance Company Limited के child plan के बेनिफिट कैलकुलेट कर सकें। मान लेते हैं श्रीमान ए हैं जिनकी आयु तीस साल की है, पंद्रह साल का पॉलिसी टर्म वो ले रहे हैं, तो पंद्रह ही साल का यहाँ पे प्रीमियम पेमेंट टर्म होगा, राइट। और ऐसे में जो प्रीमियम का रेट निकल के आएगा इस उदाहरण के तौर पे वो एक हजार रुपए के सम अश्योर्ड के लिए सतहत्तर रुपए पैंसठ पैसे होगा, राइट। तो ये यहाँ पे प्रीमियम का रेट है। अब हम अगर मान लें कि यहाँ पे श्रीमान ए ने जो बेसिक सम अश्योर्ड है वो पांच लाख रुपए का लिया है, तो इस रेट के अनुसार सम अश्योर्ड का सात दशमलव सात छह पांच प्रतिशत होगा हमारा प्रीमियम रेट। तो पांच लाख का अगर आप सात दशमलव सात छह पांच प्रतिशत निकालेंगे तो अड़तीस हजार आठ सौ पच्चीस रुपए का सालाना बेसिक प्रीमियम ये हो जाता है, ठीक है। प्लान में जो बोनस का रेट है वो तीन दशमलव दो शून्य प्रतिशत है। बोनस का पी डी एफ Telegram channel पे हमने शेयर किया है, जिससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि बोनस का रेट हमने कहां से किस तरीके से लिया, ठीक है। तो पंद्रह साल में जो बोनस इकट्ठा हो जाएगा, पांच लाख का बेसिक सम अश्योर्ड है उसका हम तीन दशमलव दो शून्य प्रतिशत निकाल के पंद्रह का गुणा कर देंगे तो दो लाख चालीस हजार रुपए का अक्योर्ड बोनस हो जाएगा। और मैच्योरिटी से पहले पॉलिसी के बारहवें साल, तेरहवें साल और चौदहवें साल पे पांच लाख का पच्चीस प्रतिशत, जो सर्वाइव एस बी का मतलब है यहाँ पे सर्वाइवल बेनिफिट, ठीक है, यानी कि एक लाख पच्चीस हजार रुपए इनको मिल जाएंगे। और ये तीन बार मिलेंगे तो तीन का गुणा कर देंगे एक लाख पच्चीस हजार में, तो तीन लाख पचहत्तर हजार रुपए इनको मिल चुके होंगे मैच्योरिटी से पहले, ठीक है। अब मैच्योरिटी पे क्या मिलेगा, guaranteed sum assured on maturity, जो कि बेसिक सम अश्योर्ड का पच्चीस प्रतिशत है, यानी कि वही सवा लाख रुपए। अक्योर्ड बोनस जो कि हमारा दो लाख चालीस हजार रुपए का है यहाँ पे, वो हम इसमें जोड़ देंगे, ठीक है जी। तो यहाँ पे जो मैच्योरिटी बेनिफिट निकल के आ जाएगा वो तीन लाख पैंसठ हजार रुपये का निकल के आ जाएगा। अब देखिए ये जो बोनस है ये कम ज़्यादा हो सकता है, राइट, ये गारंटेड नहीं होता है। अब हाई सम अश्योर्ड एडिशन हम इसमें हम जो और जोड़ेंगे मैच्योरिटी पे, तो हाई सम अश्योर्ड एडिशन का जो रेट है वो शून्य दशमलव दो प्रतिशत है। पाँच लाख का शून्य दशमलव दो प्रतिशत निकालेंगे तो एक हज़ार रुपये आ जाएगा। तीन लाख पैंसठ हज़ार रुपये में एक हज़ार रुपये और जोड़ लेंगे तो फाइनल जो मैच्योरिटी बेनिफिट जो हो सकता है वो तीन लाख छियासठ हज़ार रुपये का हो सकता है, ठीक है जी। इस तरीके से आप मैच्योरिटी बेनिफिट का कैलकुलेशन करेंगे, ठीक है जी। अब हम मान लेते हैं कि श्रीमान ए की जो मृत्यु है वो पॉलिसी के पाँच साल कंप्लीट होने के बाद हो गई, यानी कि पाँच साल प्रीमियम पे करे उसके बाद डेथ हो गई। तब हम यहाँ पे क्या जानेंगे, सबसे पहले सम अश्योर्ड ऑन डेथ। तो सालाना प्रीमियम का दस गुना निकालेंगे क्योंकि आयु जो है वो पैंतालीस साल से कम है, तो तीन लाख अट्ठासी हजार दो सौ पचास रुपये का यहाँ पे हो जाएगा सालाना प्रीमियम का दस गुना। और बेस सम अश्योर्ड में अगर हम हाई सम अश्योर्ड एडिशन जोड़ देंगे तो पाँच लाख एक हजार रुपये हो जाता है। यही अमाउंट ज़्यादा होगा तो सम अश्योर्ड ऑन डेथ हो जाएगा पाँच लाख एक हजार रुपये। और पाँच साल के अंदर जहाँ पे बोनस इकट्ठा हो जाएगा वो अस्सी हजार रुपये का होगा, ठीक है, क्योंकि आप पाँच लाख का अगर तीन दशमलव दो प्रतिशत निकालेंगे तो सोलह हजार रुपये होगा हर साल, तो सोलह पंजे अस्सी। तो डेथ बेनिफिट यहाँ पे कितना मिल जाएगा इनके नॉमिनी को तुरंत, पाँच लाख इक्यासी हजार रुपये। और उसके बाद में जो अगले पंद्रह साल के जो प्रीमियम है वो माफ हो जाएंगे, कंपनी खुद पे करेगी अपने आप, राइट। और जैसे ही पॉलिसी का बारहवां साल, तेरहवां साल और चौदहवां साल आएगा, बेसिक सम अश्योर्ड का पच्चीस प्रतिशत यानी कि एक लाख पच्चीस हजार रुपए हर हर साल इनको मिलते रहेंगे आखिरी के तीन साल में। तो टोटल सर्वाइवल बेनिफिट हो जाएगा तीन लाख पचहत्तर हजार रुपए का, इस केस में भी मिलना है, डेथ के बाद भी मिल रहा है, ओके। और जैसे ही मैच्योरिटी यहाँ पर आएगी, नॉमिनी को guaranteed sum assured on maturity के साथ में हाई सम अश्योर्ड एडिशन मिल जाएगा, यानी कि बोनस नहीं मिलेगा इस केस में, क्योंकि वो पहले ही डेथ के टाइम पे पे किया जा चुका है। अब हाई सम अश्योर्ड जो एडिशन है वो एक हज़ार रुपये का होगा, ये चीज़ हम जानते हैं, अभी हमने जस्ट कैलकुलेशन की थी। और guaranteed sum assured on maturity हमें पता है बेसिक सम अश्योर्ड का पच्चीस प्रतिशत होता है, तो एक लाख पच्चीस प्रतिशत हो गया। तो नॉमिनी को मैच्योरिटी पे एक लाख छब्बीस हज़ार रुपये के आसपास अमाउंट मिल सकता है, ठीक है जी। तो I hope benefit calculate करने में आपको कोई कंफ्यूजन अब नहीं होगा। वीडियो से संबंधित जो पीडीएफ होगी आपको Telegram चैनल पे दे दी जाएगी। अभी हम आपको बता रहे हैं कि प्रीमियम का जो रेट है वो हमने कहां से लिया, जानने के लिए वीडियो को फुल स्क्रीन पे कर लीजिए। एक हजार रुपए के बेसिक सम अश्योर्ड का प्रीमियम रेट यहाँ पे दिया हुआ, हमने पंद्रह साल का पॉलिसी टर्म लिया था और जो आयु ली थी वो तीस साल की ली थी, तो इस वजह से एक हजार रुपए के सम अश्योर्ड के लिए हमें सतहत्तर रुपये पैंसठ पैसे यहाँ पे पे करने पड़ रहे थे, यानी कि बेसिक सम अश्योर्ड का सात दशमलव सात छह पाँच प्रतिशत। प्रीमियम का रेट चार्ट भी हम आपके साथ Telegram चैनल पे शेयर कर देंगे। अगली वीडियो में अब हम जानेंगे surrender value, reduce paid up policy के बेनिफिट, लोन और अदर इंपॉर्टेंट फीचर्स के बारे में। आपने वीडियो अंत तक देखा उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। एक चीज़ आप खुद भी समझें, कृपया करके दूसरों को भी समझाएं।
कि इंश्योरेंस एक प्रोटेक्शन है, प्रोटेक्शन कभी अधूरी नहीं लेते हैं और इंश्योरेंस को प्रोटेक्शन की तरह ही हमें ट्रीट करना चाहिए। एज ए इन्वेस्टमेंट हम इसको काउंट ना करें तो बेटर होगा। हाँ, आप एक सेविंग का अल्टरनेटिव इसको मान सकते हैं with some terms and condition. तो इसी बात पे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहें अगर आपको इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगी है तो। Thank you so much.